Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, मैं Physical Education की Chepter Wise important MCQs का प्रैक्टिस करा रही हूं। दोस्तों, यह टॉपिक है Sports Medicine यानी शारीरिक चिकित्सा, जिसके अंतर्गत टॉपिक आते हैं sportsinjury, physiotherapy, first aid, doping and massage. इस सभी से रिलेटेड important MCQs है। एंड दोस्तों, यह पार्ट नंबर 9 है। एंड दोस्तों, यदि आप Physical Education के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं परफेक्टली रूप से, तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है, वो भी बिल्कुल फ्री में दोस्तों, कोई चार्ज नहीं है। एंड 100 से ज़्यादा वीडियो प्रीवियस ईयर MCQs question के हैं। तो दोस्तों बने रहिए मेरे चैनल पर बेहतरीन तैयारी के लिए। एंड दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं आज के क्वेश्चंस को। आज के क्वेश्चन विशेषकर डोपिंग पर रिलेटेड है। तो दोस्तों क्वेश्चन है कि डोपिंग का पहला उदाहरण 1960 रोम ओलंपिक में पाया गया था, वो किस खेल से संबंधित था? तो वो किस खेल से संबंधित था दोस्तों? वो साइकिलिंग से संबंधित था। नेक्स्ट है, डोपिंग का पहला उदाहरण जिस खिलाड़ी का था उसका नाम क्या था? तो उसका नाम था न्यूट जॉनसन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डोप टेस्ट प्रथम बार किस ओलंपिक में हुआ था? तो प्रथम बार हुआ था 1960 रोम ओलंपिक में। इन तीनों क्वेश्चन से आपको क्या पता चला कि दोस्तों जो डोप टेस्ट था, प्रथम बार डोप टेस्ट 1960 रोम ओलंपिक में हुआ था। और किस कौन पॉजिटिव पाया गया था? तो डेनमार्क का एक साइकिलिस्ट था जिसका नाम था न्यूड एनमार्क जॉनसन, जो स्वर्ण पदक प्राप्त करने के बाद मृत पाया गया था। और वह कौन सा दवा ले रखा था दोस्तों? वह रोनिकल एंड एम्फेटामाइन अधिक ले रखा था, जो सहनशीलता को बढ़ाती है। ये भी पूछ सकता है कि कौन सा दवा लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, वाडा का फुल फॉर्म क्या है? तो वाडा का फुल फॉर्म है world anti doping agency. Next question है, वाडा का गठन कब हुआ? तो वाडा का गठन हुआ 1999 में। किस कब हुआ? तो 10 नवंबर 1999 में लुसेन, स्विट्जरलैंड के लुसेन शहर में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाडा का मुख्यालय कहाँ है? तो वाडा का मुख्यालय है कनाडा के मॉन्ट्रियल शहर में। और दोस्तों नेक्स्ट, जैसे कि आपने क्या पता पाया, तीन क्वेश्चनों में आपने पाया कि वाडा जो है उसका फुल फॉर्म है वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी, जिसकी स्थापना 10 नवंबर 1999 में स्विट्जरलैंड के लुसेन शहर में हुआ, जिसका मुख्यालय कनाडा के मॉन्ट्रियल शहर में है और उसके वर्तमान अध्यक्ष है विटोल्ड बांका। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, नाडा नाडा का फुल फॉर्म क्या है? तो नाडा का फुल फॉर्म है नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी। ठीक है, जैसे वर्ल्ड लेवल पर वाडा है वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी, उसी तरह भारतीय लेवल पर है national anti doping agency. Next question है, नाडा का मुख्यालय कहाँ है? तो नाडा का मुख्यालय है जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम, नई दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाडा का गठन कब हुआ? तो नाडा का गठन हुआ 2005 में। तो दोस्तों आपने पता पाया कि नाडा जो है, जिसका फुल फॉर्म होता है नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी, जिसकी स्थापना 24 नवंबर 2005 में जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम नई दिल्ली में हुआ था। इसका मुख्यालय नई दिल्ली है, जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम। इसका मोटो है प्ले फेयर। एंड उसको इसका चेयरमैन होते हैं मिनिस्टर ऑफ स्पोर्ट्स इंडिया के होते हैं और इनके डायरेक्टर जनरल एंड सीईओ है नवीन अग्रवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि वाडा का गठन आईओसी की किस संस्था ने किया था? जो वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी है उसका गठन आईओसी की किस संस्था ने किया था? तो इसकी international Olympic committee medical commission ने इसका गठन किया था। नेक्स्ट है दोस्तों, international Olympic committee medical commission की स्थापना कब हुआ था? तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ में हुआ था। नेक्स्ट है, आईओसी ने डोपिंग के अंतर्गत विधियों एवं पदार्थों को कितनी श्रेणी में बांटा है? तो तीन श्रेणियों में। कौन कौन से दोस्तों? एक बांटा है ऑल टाइम बैंड, एक प्रतिबंधित श्रेणी में और एक आपका कुछ विशेष खेलों में प्रतिबंधित। नेक्स्ट दोस्तों, नई दिल्ली जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में डोप टेस्ट सेंटर कब स्थापित किया गया था? तो दोस्तों नई दिल्ली में जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में डोप टेस्ट सेंटर स्थापित किया गया था 1990 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डोप टेस्टिंग में किसका सैंपल लिया जाता है दोस्तों? तो मूत्र का सैंपल यानी नमूना लिया जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों, ए ए एस का फुल फॉर्म क्या है? तो दोस्तों ए ए एस इसका फुल फॉर्म होता है एंड्रोजेनिक एनाबोलिक स्टेरॉयड। जैसा कि डोपिंग वाले वीडियो में डिटेल में बताई हूँ कि एंड्रोजेनिक एनाबोलिक स्टेरॉयड, यह दोस्तों एनाबोलिक स्टेरॉयड को ही शॉर्ट में ए ए एस बोला जाता है, जिसका फुल फॉर्म होता है एंड्रोजेनिक एनाबोलिक स्टेरॉयड, जो टेस्टोस्टेरोन, पुरुष हार्मोन टेस्टोस्टेरोन जैसा समझा जाता है। अगर इसको स्त्रियां ग्रहण करती हैं तो उनकी आवाज भारी हो जाती है पुरुषों जैसा और शरीर पर बाल आने लगता है। दोस्तों जो एनाबोल एंड्रोजेनिक एनाबोलिक स्टेरॉयड में एंड्रोजेनिक का अर्थ होता है पौरुष तत्व यानी मस्कुलिन, और एनाबोलिक स्टेरॉयड का अर्थ होता है टिश्यू बिल्डिंग, टिश्यू बिल्डिंग यानी ऊतकों का निर्माण। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कि वाडा का अध्यक्ष कौन है? तो दोस्तों वर्तमान में वाडा के अध्यक्ष हैं विटोल्ड बांका। नेक्स्ट है नाडा का डायरेक्टर जनरल कौन है? दोस्तों वर्तमान में इसके डायरेक्टर जनरल यानी सीईओ है नवीन अग्रवाल। नेक्स्ट है दोस्तों, वैज्ञानिक रूप से उन साधनों को क्या कहते हैं जिनके प्रयोग से खिलाड़ी अपने प्रदर्शन में सुधार लाता है? तो उसको एर्गोजेनिक एड्स कहते हैं दोस्तों। वैज्ञानिक रूप से ऐसे साधन जिसके प्रयोग से खिलाड़ी अपने प्रदर्शन में सुधार लाता है, जैसे पोषणात्मक साधन, मनोवैज्ञानिक साधन, फिजियोलॉजिकल साधन, फार्माकोलॉजिकल साधन। ये ऐसे साधन है दोस्तों जो वैज्ञानिक रूप से हमारे शरीर को अच्छे ढंग से इन्हेंस करता है, प्रदर्शन को बढ़ाता है। जबकि गलत तरीके से प्रयोग जब लिखेगा तो वो डोपिंग के अंतर्गत आ जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, एम्फेटामाइन क्या है? तो दोस्तों एम्फेटामाइन जो है यह एक उत्तेजक है जो हमारे सीएनएस यानी सेंट्रल नर्वस सिस्टम को उत्तेजित कर देता है, ठीक है। नेक्स्ट है उत्तेजक के अंतर्गत यानी कि एम्फेटामाइन के अंतर्गत उत्तेजक यानी जो एम्फेटामाइन है, एम्फेटामाइन जो उत्तेजक स्टिमुलेंट कहते हैं उत्तेजक को इंग्लिश में, ठीक है। तो उत्तेजक के अंतर्गत इनमें से कौन आता है दोस्तों? जैसा कि उत्तेजक में दोस्तों amphetamine, beta blockers, beta agonist, cocaine, caffeine, ephedrine, methyl histamine आता है। तो इसमें क्या क्या दिया है? इसमें दिया है एम्फेटामाइन व कैफीन, कोकीन, तो ए एंड बी दोनों होगा इसमें सही। ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों कि किसके अंतर्गत क्या आता है। नेक्स्ट है कैफीन की कितनी मात्रा डोपिंग के अंतर्गत आती है? तो दोस्तों कितना कैफीन आप लेंगे कि उससे उतना आने पर आपको डोपिंग के अंतर्गत प्रतिबंधित कर दिया जाएगा, तो 12 म्यू ग्राम प्रति एमएल मिलीलीटर से ज्यादा। नेक्स्ट है दोस्तों, निम्न में से किससे एर्गोजेनिक दवाई नहीं माना जाता है? Amphetamine, anabolic steroid, caffeine, narcotics. तो दोस्तों यहाँ पे नारकोटिक्स को एर्गोजेनिक एड्स के अंतर्गत नहीं माना जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों, हीरोइन किसके अंतर्गत आता है? तो दोस्तों जो हीरोइन है वह नारकोटिक्स के अंतर्गत आता है। जैसे कि दोस्तों नारकोटिक्स के अंतर्गत जो नशीली दवाएं होती हैं उसके अंतर्गत मॉर्फिन, हीरोइन, पैथिडीन, अल्फाप्रोडाइन, एनिलिडाइन आता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन दोस्तों कि नारकोटिक्स के अंतर्गत कौन से रसायन आते हैं? ऑप्शन है हीरोइन तथा मॉर्फिन, अल्फाप्रोडाइन तथा एनिलिडाइन, एरिथ्रोपोइटिन, ड्यूरेटिक्स। तो एरिथ्रोपोइटिन अलग है, ड्यूरेटिक्स भी अलग है दोस्तों। यहाँ पे heroin, morphine, alphaprodine, anileridine narcotics के अंतर्गत आता है, तो यहाँ पे option number C, A and B दोनों सही है।
नेक्स्ट है दोस्तों, कौन सा डोपिंग के अंतर्गत आने वाला पदार्थ एक भारोत्तोलक खिलाड़ी की मांसपेशियों को यानी रैप्चर को टूटना तोड़ देता है, टूट दे, टूट देता है, जिसके कारण इसको कैरियर एडिंग इंजरी कहा जाता है। तो वो कौन सा है दोस्तों? वह है नारकोटिक्स। नारकोटिक्स जो दर्द निवारक होता है, जो सबसे ज्यादा दर्द निवारक है, और यह पॉपी नामक पौधे से निकली हुई ओपियम यानी अफीम से तैयार होता है। और इसको जब खिलाड़ी ले लेता है तो उसको दर्द होता ही नहीं है, इसके बदले में वो इतना ज्यादा भार उठा लेता है कि उसकी मांसपेशियां टूट जाती हैं, रैप्चर हो जाती हैं, और जिससे लोगों की मृत्यु भी हो जाती है। तो बाल्टीमोर कोर्स जो था दोस्तों, उसकी मृत्यु ऐसे ही हुआ था। तो यह कौन सा रसायन है? नारकोटिक्स, जिसको करियर एडिंग इंजरी भी कहा जाता है। नेक्स्ट दोस्तों, एंड्रोजेनिक एनाबोलिक स्टेरॉयड की तुलना पुरुष के किस हार्मोन से की जाती है? तो दोस्तों इसकी तुलना पुरुष के टेस्टोस्टेरोन हार्मोन से की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एंड्रोजेनिक का क्या अर्थ है? तो दोस्तों एनाबोलिक स्टेरॉयड को शॉर्ट में ए ए एस बोला जाता है, यानी कि एंड्रोजेनिक एनाबोलिक स्टेरॉयड। उसमें से एंड्रोजेनिक से तात्पर्य होता है पौरुष तत्व यानी मस्कुलिनिज्म। तो यहाँ ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट है एनाबोलिक का क्या अर्थ है? तो एनाबोलिक का अर्थ है दोस्तों, एनाबोलिक का यहाँ पे अर्थ है टिश्यू बिल्डिंग यानी कि ऊतकों का निर्माण, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों, नेड्रोलॉन, स्टेनोजोल, टेस्टोस्टेरोन आदि रसायन किसके अंतर्गत आते हैं? तो ये सभी रसायन एनाबोलिक स्टेरॉइड्स के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट दोस्तों, एक सामान्य पुरुष में नेड्रोलॉन की मात्रा कितनी होनी चाहिए मूत्र में? तो दोस्तों एक सामान्य पुरुष में जीरो दशमलव छह नैनोग्राम प्रति एम एल ऑफ यूरिन होना चाहिए। नेक्स्ट दोस्तों, डोपिंग में टेस्टोस्टेरोन के अंतर्गत प्रतिबंध कब लगाया जाता है? जब टेस्टोस्टेरोन तथा एपिटेस्टोस्टेरोन का अनुपात कितना होता है, दस अनुपात एक से अधिक हो तो वह डोपिंग के अंतर्गत प्रतिबंध लगाया जाता है, ये ध्यान में रखिए। नेक्स्ट दोस्तों, एनजी प्रति एमएल ऑफ यूरिन में एनजी से क्या तात्पर्य है? एनजी से तात्पर्य है नैनोग्राम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैराडोना, बेन जॉनसन नामक खिलाड़ी एनाबोलिक स्टेरॉयड के अंतर्गत किस रसायन के सेवन के कारण प्रतिबंध किए गए थे दोस्तों? तो वो एनाबोलिक स्टेरॉयड के अंतर्गत नेड्रोलॉन का सेवन किए थे, ठीक है। नेक्स्ट है, आईओसी ने महिलाओं और पुरुषों के लिए नेड्रोलॉन का कट ऑफ लेवल कितना निर्धारित किया है डोपिंग के प्रतिबंध के लिए? तो दोस्तों यह पुरुषों के लिए दो नैनोग्राम प्रति एमएल रखा गया है और महिलाओं के लिए पांच नैनोग्राम प्रति एमएल। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही है, आप इसको ध्यान में रखिएगा दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है दोस्तों, डोपिंग में किसको वेट रिड्यूसिंग ड्रग्स कहा जाता है, यानी कि भार को कम करने वाला किसको बोला जाता है? ड्यूरेटिक्स को। जो ड्यूरेटिक्स होता है भार को कम करता है और स्त्रियों के मासिक धर्म के टाइम को ही परिवर्तित कर देता है और ये डोपिंग को छुपाने के लिए भी काम आता है। और ड्यूरेटिक्स के अंतर्गत एसिटाजोलामाइड, ब्यूमेटानाइड, क्लोरथाइडोन आदि आते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, महिला खिलाड़ी अपने मासिक धर्म को खेल के दिन ना हो उससे पहले हो जाए उसके लिए किस ड्रग्स का प्रयोग करती है? तो उसके लिए ड्यूरेटिक्स का प्रयोग करती है, ध्यान में रखिएगा, भार को कम करने के लिए भी और इसके लिए भी। नेक्स्ट है दोस्तों, भार से संबंधित खेलों में कौन सा डोपिंग पदार्थ का प्रयोग किया जाता है? तो ड्यूरेटिक्स का प्रयोग किया जाता है, ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है ब्यूमेटानाइड, क्लोरथालिडोन, ट्राइमटेरिन आदि रसायन किसके अंतर्गत आते हैं? ये सभी रसायन आते हैं ड्यूरेटिक्स के अंतर्गत, ठीक है। नेक्स्ट है निम्न में से कौन सा सिर्फ पुरुषों के लिए प्रतिबंधित है दोस्तों? यह है कोरियोनिक गोनाडोट्रोपिक जो होता है वह केवल पुरुषों के लिए प्रतिबंधित है। क्यों पुरुषों के लिए प्रतिबंधित है दोस्तों? क्योंकि यह स्त्रियों के लिए गर्भधारण के दौरान प्रोजेस्टेरोन के स्राव को बनाए रखता है, इसलिए स्त्रियों के लिए प्रतिबंधित नहीं है, यह केवल पुरुषों के लिए प्रतिबंधित है। नेक्स्ट है दोस्तों, कौन सा प्रतिबंधित रसायन बोन मैरो के स्टेम कोशिका को आरबीसी बनाने के लिए उत्तेजित करता है? तो दोस्तों यह होता है इरिथ्रोपोइटिन, ठीक है। कौन होता है? इरिथ्रोपोइटिन, जिसको शॉर्ट में ईपीओ बोला जाता है। इसका कार्य क्या है? ये आरबीसी को बढ़ा देता है और जिससे उसमें हीमोग्लोबिन बढ़ जाता है, जिससे हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन ज़्यादा हमारे शरीर या कोशिकाओं तक पहुंच जाता है, जिससे हमें स्टेमिना यानी सहनशीलता बढ़ जाती है। नेक्स्ट है दोस्तों, निम्न में से इंडोरेंस यानी सहनशीलता वाले खेल, खेल वाले धावक किसका प्रयोग करते हैं? इंडोरेंस खेल वाले धावक, तो इंडोरेंस कौन बढ़ाता है दोस्तों? हमारे शरीर में ज़्यादा ऑक्सीजन जाएगा तो इंडोरेंस लेवल हमेशा बढ़ेगा। तो यह क्या कौन बढ़ाएगा? इरिथ्रोपोइटिन का प्रयोग करते हैं। किसमें? इरिथ्रोपोइटिन। इरिथ्रोपोइटिन क्या करता है? हमारे आरबीसी को ही बढ़ा देता है, जिससे हीमोग्लोबिन बढ़ जाएगा। अगर हीमोग्लोबिन बढ़ जाएगा तो हीमोग्लोबिन का काम होता है ऑक्सीजन का परिवहन करना हमारे शरीर, समस्त शरीरों तक, अंग अंग तक ऑक्सीजन को पहुंचाना हीमोग्लोबिन का काम होता है। इसलिए हमारे शरीर में ऑक्सीजन ज्यादा आपूर्ति होगी तो हमारे शरीर में सहनशीलता, स्टेमिना ज्यादा बढ़ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा रसायन आरबीसी के उत्पादन की दर को बढ़ा देता है? तो इरिथ्रोपोइटिन बढ़ा देता है, ईपीओ, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों, Tour de France cycling race 2009 में प्रथम स्थान प्राप्त करने वाला धावक था। धावक का पदक किस प्रतिबंधित दवाई की सेवन की वजह से वापस ले लिया गया था दोस्तों? तो वह टूर द फ्रांस कौन सा दवाई लिया था? एरिथ्रोपोइटिन यानी कि ईपीओ का सेवन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बॉडी बिल्डर मांसपेशी की वृद्धि के लिए कौन सा पदार्थ का सेवन करते हैं जो प्रतिबंधित है? तो वह इंसुलिन ग्रोथ हार्मोन्स फैक्टर 1 का प्रयोग करते हैं दोस्तों, जो हमारे ग्रोथ हार्मोन को उत्तेजित कर देता है, पेशी को मजबूत कर देता है और यह एनाबॉलिक स्टेरॉयड के साथ ज़्यादातर प्रयोग होता है। यह एनाबॉलिक स्टेरॉयड का फायदा देता है। यह बॉडी बिल्डर्स व अन्य खिलाड़ी इसका प्रयोग ज़्यादा करते हैं।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एक खिलाड़ी द्वारा प्रतियोगिता से लगभग एक महीना पहले या एक दो पहले या एक या दो यूनिट रक्त स्टोर करने के पश्चात उसी रक्त को प्रतियोगिता से एक या दो दिन पहले पुनः शरीर में डलवाने की विधि को क्या कहा जाता है? तो उसको ब्लड डोपिंग बोला जाता है। क्या बोला जाता है? ब्लड डोपिंग। ठीक है, ब्लड डोपिंग में नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ब्लड डोपिंग द्वारा रक्त में किसकी मात्रा बढ़ जाती है? तो दोस्तों ब्लड डोपिंग द्वारा अगर ज्यादा हम ब्लड लेंगे तो उसमें हीमोग्लोबिन आरबीसी की संख्या बढ़ेगी, तो हीमोग्लोबिन की जाहिर सी बात है कि संख्या बढ़ जाएगी, जिससे हमारे शरीर को ज्यादा ऑक्सीजन बढ़ेगा और जिससे हमारा एंड्योरेंस एवं सहनशीलता क्षमता भी बढ़ेगा। नेक्स्ट है दोस्तों, खिलाड़ी द्वारा मूत्र थैली से खास ट्यूब द्वारा मूत्र को बाहर निकालने की प्रक्रिया जिससे कि डोप टेस्ट के लिए मूत्र का नमूना ना मिले, ये विधि क्या कहलाती है? इस विधि को दोस्तों कैथेटराइजेशन कहते हैं, जिसमें एक खास नली के द्वारा पेशाब की थैली से मूत्र को बाहर निकाल दिया जाता है। ये छल साधन के अंतर्गत आता है, यानी कि डोपिंग को छुपाने के लिए प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों, खिलाड़ी द्वारा डोप टेस्ट से पहले मूत्र के नमूनों को ही बदल देना क्या कहा जाता है? तो इसको दोस्तों स्वेपिंग बोला जाता है। क्या बोला जाता है? स्वेपिंग। इसको यूरिन सब्स्टिट्यूशन स्वेपिंग या एडल्ट्रेशन, एडल्ट्रेशन पोट्रिसम भी बोला जाता है। नेक्स्ट है, उस रसायन पदार्थ को क्या कहते हैं जिसके सेवन से रक्त दाब तथा स्ट्रोक वॉल्यूम कम हो जाता है? दोस्तों उसको बीटा ब्लॉकर्स कहते हैं, जिससे रक्त दाब स्ट्रोक वॉल्यूम कम हो जाता है, जिससे हमारा शरीर में कंपन कम हो जाता है, जिससे निशाना लगाने में आसानी होता है। तो यह निशाने जो जिसमें एकाग्रता की जरूरत होती है, निशाना लगाने वाली चीजों में या खेलों में यह प्रतिबंधित है, जैसे निशानेबाजी और शूटिंग, इस सब चीजों में यह प्रतिबंधित है। नेक्स्ट दोस्तों, डोप परीक्षण के लिए मूत्र के नमूने को किस विधि द्वारा परीक्षण किया जाता है? तो इसकी दो विधियां हैं मूत्र परीक्षण करने की, gas chromatography and mass spectrometry तकनीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक खिलाड़ी को अपने प्रतियोगिता के कितने समय पश्चात डोप केंद्र में डोप परीक्षण के लिए उपलब्ध होना पड़ता है? दोस्तों तो लगभग एक घंटे के अंदर उपलब्ध होना पड़ता है। तो दोस्तों आई होप कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। दोस्तों Sports Medicine से ये नौवां पार्ट था और नौ पार्ट में Sports Medicine के सारे क्वेश्चंस खत्म होते हैं दोस्तों। अब नेक्स्ट वीडियो से मैं आपके kenisiologyandbiomechanics से, से रिलेटेड क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कराऊंगी दोस्तों। उसके बाद आपका sportstraining, test and measurements, फिर Anatomy and physiology, उसके बाद स्पोर्ट्स मेजरमेंट, मेजरमेंट का प्रैक्टिस कराऊंगी। तो दोस्तों बने रहिए मेरे चैनल पे बेहतरीन तैयारी के लिए। एंड दोस्तों जो भी डाउट होगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए। एंड फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।